Hello friends, welcome back. आज हम बात करने वाले हैं एमपीपीएससी की तरफ से एक जो वैकेंसी आई उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम समझने वाले हैं। सबसे पहले जो पोस्ट है उसका नाम समझ लेते हैं। सहायक प्राध्यापक के नाम से एक पोस्ट है जिसमें अलग अलग विषय दिए गए हैं, जैसे जीव विज्ञान हो गया, संस्कृत हो गया, भूगोल हो गया, इसके बाद में हिस्ट्री हो गया, अलग अलग विषय दिए गए। इन सभी का आपको फॉर्म भर के मैं आपको कंप्लीटली बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखेंगे जो फॉर्म की डेट है पाँच अप्रैल से लेकर तेरह अप्रैल तक आपको फॉर्म भरे जाएंगे। बात करते हैं कि आपका जो फॉर्म है, मैं एक फॉर्म भर के दिखाऊंगा, लेकिन प्रोसेस उसकी सभी फॉर्म की एक जैसी ही रहेगी, बस आपका जो सब्जेक्ट है वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो फॉर्म कैसे भरेंगे, जैसे हमने इतिहास के लिए भर रहे हैं, ठीक है। तो इतिहास के लिए हम जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे घोषणा पत्र वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे विज्ञापन, इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने विज्ञापन ओपन हो जाएगा, इसे आपको पढ़ भी लेना है। इसके बाद में दूसरा ऑप्शन है त्रुटि सुधार। इसमें देखते हैं कि दोस्तों ये जो पोस्ट है सन 2022 में इसको लॉन्च किया गया था, लेकिन किसी कारण से इसमें वापस से अपडेशन किया है, तो वापस से रीलॉन्च इसे किया गया है। इसकी जो डेट है, विज्ञापन की डेट है, वो भी आपके सामने डिस्प्ले हो रही है। 28 मार्च 2024 से आपका विज्ञापन आ चुका है। इसके ऑनलाइन फॉर्म ही भरे जा रहे हैं। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पर आपके सामने ये सारी जानकारी हमने फिल कर ली है। इसके बाद में नीचे देखेंगे यहाँ पर एग्री वाले ऑप्शन के ऊपर, इसको प्रोसीड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखते हैं कि आपके सामने सहायक प्राध्यापक इतिहास परीक्षा 2022, असिस्टेंट प्रोफेसर हिस्ट्री, ठीक है, इसका हम फॉर्म भरने जा रहे हैं। यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट है आपको उसे आपको चॉइस कर लेना है, जो भी आपका सब सब्जेक्ट में आते हैं उसे आपको चॉइस कर लेना है। जैसे हिस्ट्री के लिए रहता है, यहाँ पर अलग अलग बहुत सारे इसमें ऑप्शन दिए गए। आपका अगर हिस्ट्री ही है, आपका मेन सब्जेक्ट है, सब सब्जेक्ट भी वही है, तो आपको हिस्ट्री वाले ऑप्शन के ऊपर आपको चॉइस कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका फॉर्म स्टार्ट यहाँ से होता है। फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले जो स्टूडेंट का फर्स्ट नेम है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद में यहाँ पर मिडिल नेम आपको डाल देना है। यहाँ पर आपका जो है लास्ट नेम आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है, ठीक है। जो भी आपका मेल फीमेल जो भी लिंग है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद जन्म तारीख आपको यहाँ पर सबमिट कर देना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपका फादर का नाम डाल देना है, यहाँ पर मदर का नाम डाल देना है। ये तो आपकी बेसिक जानकारी हो गई। अब बात करते हैं विवाह से संबंधित। विवाह अगर आपका हो गया है तो उसे यस करते हैं। तो यस करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने पिता या पति दोनों में से किसी एक का भी नाम आप डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपके सामने एक और ऑप्शन खुलेगा कि बच्चे कितने हैं। अगर आपके एक, एक भी बच्चा नहीं है तो आप ज़ीरो वाले ऑप्शन को ले सकते हैं, और अगर कुछ नहीं है, शादी नहीं हुआ तो आप नो करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं मूल निवासी का पूर्ण विवरण। यहाँ पर देखेंगे मूल निवासी मध्य प्रदेश के हैं तो यस करेंगे। आगे बढ़ेंगे, इसमें आपकी जो भी श्रेणी है उसे आपको चॉइस कर लेना है। जैसे जनरल है, S T, S C, O B C, E W S, इनमें से जो भी कुछ है आपका आपको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे हम जनरल का भर रहे हैं तो जनरल वाला ऑप्शन को हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन दिखने लगेगा अगर आप दिव्यांग श्रेणी में आते हैं तो यहाँ पर आपको यस करना होगा। अगर यस करते हैं और दिव्यांग श्रेणी में फोर्टी परसेंट से ऊपर हैं तो आपको यहाँ पर यस करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने पूरी जानकारी आ जाएगी कौन सी श्रेणी में आप आते हैं, वो सब आपको फिल करना होगा। अदरवाइज इसे नो करके आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर हमने इसे नो कर दिया है। अब थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बेसिक जानकारी भरना होगा, जैसे अन्य विवरण। अन्य विवरण में अगर आपके खिलाफ कोई दंडिक कार्रवाई पहले से की गई है या नहीं तो इसे नो कर देंगे। इससे पहले आप किसी आपराधिक दंड में प्रकरण आपके खिलाफ बना हुआ है या नहीं तो इसे नो कर देंगे। यहाँ पर भी वैसा ही है कि अगर आप पहले से कहीं एग्ज़ाम दी थी और आपको आपको निलंबित कर दिया है तो आपको इसे नो कर देना है। इसी प्रकार की जानकारी, बेसिक जानकारी, इन सभी को आपको नो कर देना है। वन बाय वन इन सभी को आपको नो कर देना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कि मध्य प्रदेश का अगर रोजगार कार्यालय आपके पास पंजीयन है तो आपको यहाँ पर यस इसे यस करना होगा। यस करते हैं तो आपके सामने पूरी जानकारी आपको फिल करनी होगी। तो आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उसे आपको सिलेक्ट यहाँ पर कर लेना है। इसके बाद रोजगार कार्यालय का जो नंबर रहता है, यानी कि जो एप्लीकेशन नंबर रहता है उसे यहाँ पर टाइप करेंगे और जो आपकी डेट जब से जारी हुआ है उसे आपको यहाँ पर डेट डाल देना है। ठीक है, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर आप अगर पहले से भूतपूर्व सैनिक हैं तो आपको यहाँ पर इसे यस करना होगा। तो अगर यस करते हैं तो पूरी जानकारी आपको फिल करना होगा, अगर नहीं है तो इसे नो करके आगे बढ़ जाएंगे। अब बात करते हैं आयु सीमा के। इसमें किसी प्रकार का आपको कुछ छूट का विवरण है तो यहाँ पर आपको जैसे यहाँ पर देखते हैं कि विक्रम पुरस्कार से आप सम्मानित हैं, अगर हो तो यस करें, अदरवाइज नो कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे अति अतिथि विद्वान के रूप में आपने पहले कहीं कार्य किया है, अगर कार्य किया है, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात है, 2019-20 के सत्र में अगर आपने अतिथि के रूप में कहीं पर भी किसी महाविद्यालय में कार्य किया है तो उसका विवरण आपको देना होगा। जैसे हम यस करते हैं तो यहाँ पर इन दोनों जगहों पर आपको उसकी जानकारी आपको फिल करनी होगी। एक नीचे एक ऑप्शन भी खुलेगा, उसमें पूरी जानकारी आपको यहाँ पर भी फिल करनी होगी। अगर आप नो करते हैं यहाँ पर तो ये नीचे वाला जो ऑप्शन है पूरी तरह से हट जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने इसे नो कर दिया। नो करने के बाद देखेंगे अब यहाँ पर जो आपके जो मेन जानकारी रहती है, जो पात्रता है वो समझ लीजिए। आयकारी परीक्षा का विवरण के लिए पात्रता क्या रहेगी, पात्रता परीक्षा या फिर आपका सी एड किया है या फिर इसमें से यहाँ पर देखेंगे नेट किया है या फिर एम पी सेट किया है, फिर एम पी स्लेट किया है, इनमें से अगर आपके पास या फिर पी एच डी, इन तीनों में से अगर जो भी है आपके पास किसी एक एजुकेशन होनी चाहिए तब आप फॉर्म भर पाएंगे। हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट है या कोई सब सब्जेक्ट आपका है तो उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। ठीक है, जैसे हमने यहाँ पर एम पी सेलेक्ट किया है तो यहाँ पर उसकी जानकारी आपको फिल करनी होगी। जो भी आपका सब्जेक्ट है उसे आपको यहाँ पर पूरा फिल करना होगा। जैसे हमने यहाँ पर एम पी सेट से भर रहे हैं तो एम पी सेट में यहाँ पर हमने पूरी जानकारी हमको फिल करना होगा। एम पी सेट से अगर फॉर्म भर रहे हैं तो ये पूरी जानकारी फिल करनी होगी। अब यहाँ पर आपकी जो बेसिक योग्यता यानी कि बेसिक आपकी एजुकेशन क्या है, यहाँ पर हाई स्कूल आपको ये चारों जानकारी भरनी होगी। जैसे हाई स्कूल का बात करें तो यहाँ पर हाई स्कूल लिख देना है। प्रणाली में आपका जो डिविजनल है या फिर ग्रेड पे है। इसके बाद विषय क्या है तो विषय टेंथ में ऑल रहता है तो ऑल आपको यहाँ पर लिख देना है। कितने नंबर में से कितने नंबर आए, परसेंटेज कितनी है, कितने क्या डिवीज़न आपकी बनी है और बोर्ड कौन सा है। इसके बाद में यहाँ पर देखें कब पास आउट किया है, रोल नंबर क्या है, ये सब आपको फिल कर देना है। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप आपको ये सारी जानकारी फिल कर लेना है। जैसे आपका जैसे ट्वेल्थ का हो गया, स्नातक हो गया या फिर स्नातकोत्तर यानी कि पीजी, तो जो भी आपके एजुकेशन है इन सभी को फिल कर लेंगे। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे परीक्षा सेंटर की बात करें तो परीक्षा सेंटर में आपका यहाँ पर जो भी आपका चार सेंटर दिए गए इन चारों को आपको भरना ज़रूरी है। इनमें से कोई से भी आपको जो भी रेफरेंस लेते हैं उस रेफरेंस के अनुसार आपको एग्ज़ाम सिटी मिलेगी, ठीक है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो अब यहाँ पर आपका जो बैंक की डिटेल है वो आपको भरना होगा। बैंक की डिटेल में ध्यान रखिएगा खुद की ही डिटेल दें, किसी और का बैंक खाता आप ना जोड़ें या नहीं तो आपका जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे बैंक का नाम हो गया, आईएफएससी कोड हो गया। इसके बाद में बैंक की शाखा कौन सी है, आईएफएससी कोड का जो कोड रहता है वो डाल देंगे। यहाँ पर आपका खुद का नाम डाल देंगे, यहाँ पर आपका खाता नंबर डाल देंगे, ठीक है। दो सौ के बी में जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। आपकी जो बैंक पासबुक है उसे आपको अपलोड कर देना है। यहाँ पर देखते हैं कि अब आपका जो पत्राचार यानी कि जो एड्रेस है उसे आपको फिल करना होगा। मध्य प्रदेश आपने सेलेक्ट किया। इसके बाद में यहाँ पर जैसे आप सेलेक्ट करते हैं तो आपका डिस्ट्रिक्ट जो है आगे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर जैसे आपका जो डिस्ट्रिक्ट है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। पता क्या रहेगा तो पता में आपका जो पूरा एड्रेस आधार कार्ड मिलेगा उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा आपका जो नीचे है देखेंगे तो यहाँ पर आपका पिन कोड भी आधार का अनुसार ही आपको डाल देना है। लैंडमार्क अगर नहीं हो तो आप यहाँ पर नो लैंडमार्क डाल सकते हैं। अब बात करते हैं वर्तमान पता और स्थायी पता की। अगर इन दोनों का एड्रेस आपका जो एड्रेस है स्थायी और ये दोनों एक जैसा है तो आप क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर देखेंगे फ़ोटो की बात कर लेते हैं। फ़ोटो आपका जो है बीस के बी से लेकर के सौ के बी तक होना चाहिए, इससे ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं रहेगा। यहाँ पर आपको चेक मार्क लगा के आगे बढ़ जाना है, ठीक है। यहाँ तक हमने आप ये बात समझ ली। फिर इसके बाद सिग्नेचर की बात करते हैं तो सिग्नेचर में बीस के बी से लेकर सौ के बी तक आपका जो है सिग्नेचर भी होना चाहिए और प्रॉपर तरीके से विजिबल होना चाहिए, ठीक है, इनविजिबल नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर जीमेल आईडी, मोबाइल नंबर डाल देंगे और थोड़ा सा नीचे आकर के आपको यहाँ पर ये कैप्चा कोड डाल देंगे और इसे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों देखते हैं कि आपका जो फॉर्म है वो पूरी तरह से आपका फिल होकर के आपके सामने यहाँ पर दिखने लगेगा। Are you sure submit to detail, ठीक है। तो ये डिटेल हमने यहाँ पर इसको सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पर पूरी जानकारी आपकी आ जाएगी। इन सभी को अच्छे से आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद में यहाँ पर इसको सबमिट कर देना। जैसे आप ओके वाले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपकी पूरी संपूर्ण जानकारी आपके सामने डिस्प्ले होने लग जाएगी। थोड़ा सा नीचे आने के बाद में यहाँ पर देखें इसे सबमिट करते हैं, इस प्रकार की आपकी जो प्रिंट आउट है वो आपके सामने डिस्प्ले होने लगेगी। नीचे देखेंगे तो इसमें पेमेंट का ऑप्शन दिया गया। यहाँ पर आप पेमेंट वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपका जो पेमेंट की प्रोसेस है वो किस प्रकार से होगी वो भी देख लीजिए। जैसे आपने क्लिक किया तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, net banking, debit card, UPI, या फिर आपका पास एसबीआई कार्ड होल्डर हो तो आप नेट बैंकिंग से कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए।